COMPETITION BREAKER की तरफ से नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे ध्वज संहिता में जो बदलाव हुए हैं उनके बारे में। दोस्तों भारतीय ध्वज को फहराने से संबंधित कुछ नियम हैं, उन नियमों में कुछ परिवर्तन किए गए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि भारतीय ध्वज से संबंधित कौन-कौन से नियम हैं और ध्वज संहिता में बदलाव के बाद कौन-कौन से नए नियम बनाए गए हैं। लेकिन उससे पूर्व हम लोग भारतीय ध्वज के बारे में थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों भारतीय ध्वज है उसको हम लोगों ने तिरंगा नाम दिया है। तिरंगा नाम देने के पीछे जो कारण है वो है ये है कि हमारे भारतीय ध्वज में तीन रंगों का प्रयोग किया गया है और ये तीन रंग विशेष महत्व के हैं। इन तीन रंगों का कोई विशेष महत्व है, उनके अर्थ हैं। भारतीय ध्वज को 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। याद रखिएगा डेट ये परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। तो 22 जुलाई 1947 को भारतीय ध्वज को अपनाया गया था और भारतीय संविधान में संविधान के अनुच्छेद 51 ए के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे, उनके आदर्शों एवं संस्थानों, राष्ट्रीय ध्वज तथा राष्ट्रीय गान का सम्मान करे। यानी कि भारतीय ध्वज के सम्मान के लिए भारतीय संविधान में भी एक अनुच्छेद बनाया गया है। अब हम लोग इस वीडियो में जान लेते हैं कि ध्वज संहिता में क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। भारतीय ध्वज संहिता 2002 को 20 जुलाई 2022 को एक आदेश के जरिए संशोधित किया गया था। भारत सरकार ने यह घोषणा की है कि राष्ट्रीय ध्वज जहां ध्वज खुले में प्रदर्शित किया जाता है या किसी नागरिक के घर पर प्रदर्शित किया जाता है, इसे दिन रात फहराया जा सकता है। सरकार ने इससे पहले मशीन से बने और पॉलिस्टर के झंडे के उपयोग की अनुमति देने के लिए ध्वज संहिता में संशोधन किया था। सरकार के द्वारा जो हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया गया था, उससे पूर्व ही गृह मंत्रालय ने भारतीय ध्वज संहिता 2002 में संशोधन किया ताकि रात में भी राष्ट्रीय ध्वज को फहराया जा सके। भारतीय ध्वज संहिता 2002 तीन भागों में बांटा गया। ये तीन भाग कौन-कौन से? तो पहले भाग में राष्ट्रीय ध्वज का सामान्य विवरण दिया गया है। दूसरे भाग में जनता, निजी संगठनों, शैक्षिक संस्थानों आदि के सदस्यों के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज के प्रदर्शन के विषय में बताया गया है। और तीसरे भाग में केंद्र और राज्यों तथा उनके संगठनों और अभिकरणों द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराने के विषय में जानकारी दी गई है।
केंद्र सरकार ने ध्वज संहिता में बदलाव किया। इसके साथ अब तिरंगे को दिन और रात दोनों समय फहराया जा सकता है। साथ ही मशीन और पॉलिस्टर से बने ध्वजों का उपयोग करने की भी अनुमति होगी। अब भारतीय ध्वज संहिता 2002 के भाग दो के पैरा 2.2 के खंड 2 को इस प्रकार पढ़ा जाएगा। ध्वज, जहाँ ध्वज खुले में प्रदर्शित किया जाता है या किसी नागरिक के घर पर प्रदर्शित किया जाता है, इसे दिन रात फहराया जा सकता है। बदलाव से पूर्व झंडा केवल, इससे पहले तिरंगे को केवल सूर्योदय से सूर्यास्त तक फहराने की अनुमति थी, यानी कि झंडे को जो है रात में नहीं फहराया जा सकता था। लेकिन परिवर्तन करके संहिता में, ध्वज संहिता में परिवर्तन करके इस नियम को बदला गया और अब जो है ध्वज जो है दिन और रात दोनों में फहराया जा सकता है। इसी तरह ध्वज संहिता के एक अन्य प्रावधान में भी बदलाव करते हुए कहा गया है, राष्ट्रीय ध्वज हाथ से काटा और हाथ से बना हुआ या मशीन से बना हुआ होगा या कपास, पॉलिस्टर, ऊन, रेशमी खादी से भी बना होगा। इससे पहले मशीन से बने और पॉलिस्टर से बने राष्ट्रीय ध्वज के उपयोग की अनुमति नहीं थी, लेकिन राष्ट्रीय ध्वज संहिता में बदलाव करके जो है अब ध्वज, अब जो ध्वज का निर्माण मशीन से या पॉलिस्टर से भी बना होगा उसका भी हम प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये था हम लोगों का आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।